नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में अब कमर्शियल वाहनों में डिवाइस लगाना हुआ अनिवार्य। कई विभागों के सहयोग से चलेगा फाइलेरिया की दवा खिलाने का अभियान। Bihar में करीब 24 लाख बच्चों के नाम स्कूल से कटे। भोजपुरी अभिनेता Brijesh Tripathi का हुआ निधन। सुनील गावस्कर ने रोहित शर्मा की कप्तानी को लेकर दिया बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में अब कमर्शियल वाहनों में डिवाइस लगाना हुआ अनिवार्य। Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा आदेश जारी कर कहा गया है कि अब Bihar में कमर्शियल वाहनों में व्हीकल लोकेशन ट्रैकिंग डिवाइस लगाना अनिवार्य है। ऐसे में वो लोग जो इस डिवाइस को नहीं लगवाते हैं, विभाग के द्वारा उनके वाहनों का फिटनेस प्रमाण पत्र नहीं दिया जाएगा। मालूम हो कि आदेश विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिला परिवहन विभाग को दे दिया गया है। इस बारे में विभाग के एक अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह एक ऐसा डिवाइस है जिससे यह पता चल पाएगा कि वाहन किस जगह है। इसे परिवहन विभाग के कंट्रोल रूम से हर वाहनों पर नजर रखी जा सकेगी। मालूम हो कि विभाग की ओर से यह डिवाइस लगवाने का निर्णय महिलाओं एवं यात्रियों की सुरक्षा को देखते हुए लिया गया है। Bihar में तीन नए औद्योगिक क्षेत्र बनाने का हुआ ऐलान। Bihar सरकार के उद्योग विभाग के द्वारा Bihar में तीन नए औद्योगिक क्षेत्र बनाने की घोषणा की गई है, जो कि मधेपुरा, खगड़िया और गया में बनाए जाएंगे। बता दें कि इस संबंध में उद्योग विशेष सचिव दिलीप कुमार के द्वारा आदेश जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि नए औद्योगिक क्षेत्र बनाने के लिए मधेपुरा जिला अंतर्गत चौसा अंचल के मौजा रसलपुर धुरिया में एक सौ छियालीस एकड़ भूमि को घोषित किया गया है। तो वहीं खगड़िया जिला के परबत्ता अंचल के मौजा सौड़ में सौ एकड़ भूमि को और गया जिले के मानपुर अंचल के शादीपुर में तेईस एकड़ भूमि को औद्योगिक क्षेत्र के रूप में घोषित किया गया है। बता दें कि औद्योगिक क्षेत्र बनने से इन इलाकों का विकास होगा। यहां उद्योग विभाग की ओर से सुविधाएं विकसित की जाएंगी। Vigyan Manthan में राज्य के बारह बाल वैज्ञानिकों का राष्ट्रीय स्तर के लिए चयन। विद्यार्थी Vigyan Manthan के राष्ट्रीय स्तर के लिए राज्य के बारह बाल वैज्ञानिकों का चयन किया गया है, जिसमें कक्षा छठी से ग्यारहवीं तक के छात्र शामिल है। मालूम हो कि इनमें ज्यादातर बच्चे सैनिक स्कूल नालंदा के हैं। आपकी आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य स्तर पर अठारह बाल वैज्ञानिकों का चयन किया गया था। इसमें राष्ट्रीय स्तर के लिए अंतिम रूप से बारह बाल वैज्ञानिकों का चयन किया गया है। इसके लिए पहले चरण की परीक्षा उनतीस और तीस अक्टूबर को आयोजित की गई थी और फिर राज्य स्तर की परीक्षा सत्रह दिसंबर को ली गई, जिसमें बारह बाल वैज्ञानिकों का चयन हुआ, जिनमें आदर्श कुमार, ए आर वी दीव, राजवर्धन दयानंद, मृत्युंजय कुमार, आदर्श आर्यन, ऋतिक रोशन, अप्सरा कुमारी, स्पर्श सिंह, आयुष कुमार, भवेश कुमार सिन्हा और अभ्युत कुमार के नाम शामिल हैं। कई विभागों के सहयोग से चलेगा फाइलेरिया की दवा खिलाने का अभियान। Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के सचिव सह राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक संजय कुमार सिंह के द्वारा पत्र जारी कर यह जानकारी दी गई है कि 10 फरवरी 2024 से शुरू होने वाले सर्व जन दवा सेवा कार्यक्रम में स्वास्थ्य विभाग के द्वारा अन्य विभागों की भी मदद ली जाएगी। बता दें कि सरकार की ओर से हर वर्ष फाइलेरिया से बचाव के लिए सर्वजन दवा सेवन कार्यक्रम आयोजित की जाती है, जिसके तहत दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और गंभीर रूप से बीमार व्यक्तियों को छोड़कर फाइलेरिया की दवा सभी को खिलाई जाती है। ऐसे में इस बार यह अभियान Bihar सरकार की ओर से राज्य के चौबीस जिलों में चलाया जाएगा।
Bihar के इस क्षेत्र में SEZ हो रहे स्थापित तो पूर्वी Bihar को मिली निराशा। Bihar में विशेष आर्थिक जोन यानी SEZ बनाने की तैयारी की जा रही है। यह SEZ Bihar बक्सर, नवानगर और पश्चिम चंपारण के कुमार बाग में प्रस्तावित किए गए हैं। 125 एकड़ में 100 करोड़ के निवेश से जहां SEZ स्थापित होंगे तो वहीं पश्चिम चंपारण में भी लगभग 100 करोड़ के निवेश से ही 125 एकड़ में SEZ स्थापित किए जाएंगे। इसकी स्थापना से प्रदेश के औद्योगिक गतिविधियों में तेजी आएगी, साथ ही निवेश और निर्यात को भी बढ़ावा मिलेगा। मालूम हो कि SEZ स्थापित करने की मांग हमेशा से प्रदेश सरकार केंद्र सरकार से करती रही है। अभी हाल में ही Bihar उद्योग मंत्री और विभाग के अपर मुख्य सचिव ने ग्लोबल इन्वेस्टर के दौरान SEZ स्थापित करने की बात की थी। हालांकि बक्सर और पश्चिम चंपारण में SEZ स्थापित होने की उम्मीद तो बन गई है, लेकिन फिलहाल पूर्वी Bihar के लोगों को निराशा हाथ लगी है। Bihar में करीब 24 लाख बच्चों के नाम स्कूल से कटे। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा दिए गए आदेश पर लगातार 15 दिनों तक स्कूल से गायब रहने वाले राज्य में अब तक तेईस लाख उनहत्तर हजार नौ सौ अस्सी बच्चों के नामांकन को रद्द कर दिया गया है, जिसमें सबसे ज्यादा वर्ग एक से आठ तक के बच्चों का नाम शामिल है। मालूम हो कि कक्षा एक से आठ तक में कुल उन्नीस लाख नौ हजार एक सौ साठ बच्चों का नामांकन रद्द किया गया है, तो वहीं कक्षा नौ से बारह तक में कुल चार लाख साठ हजार आठ सौ बीस बच्चों का नामांकन रद्द किया गया है। वहीं अगर जिलावार बात करें तो इस लिस्ट में सबसे ज्यादा जिस जिलों के बच्चों का नामांकन रद्द कर दिया गया है उनमें पूर्वी चंपारण जिला है। वहीं इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर पश्चिमी चंपारण और तीसरे नंबर पर वैशाली जिला है। truck में लदी सब्जी के नीचे से शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इससे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिश की जाती है, लेकिन इसके बावजूद भी शराब तस्करों के द्वारा नए नए तरीकों से शराब तस्करी को अंजाम दिया जा रहा है। बता दें कि ताजा मामला Bihar के सारण के आरा छपरा वीर कुंवर सिंह सेतु पर का है, जहां डोरीगंज थानाध्यक्ष सूरज कुमार एवं पुलिस बल के द्वारा वाहन चेकिंग के दौरान दो मिनट ट्रकों की जाँच करने के दौरान उस ट्रकों पर बंधे गोभी के नीचे से 350 कार्टन अंग्रेजी शराब बरामद की गई है, जिसकी कीमत 45 लाख रुपए बताई जा रही। इसके साथ ही इस दौरान पुलिस के द्वारा तीन तस्करों की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान मनमोहन, मुकेश जाट और किशन मीना के रूप में की गई है। cyber crime को लेकर सात युवक हुए गिरफ्तार। Bihar में साइबर अपराध से जुड़े मामलों में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। हालांकि साइबर अपराधियों को भी पकड़ने की पूरी कोशिश की जा रही। बता दें कि इसी कड़ी में नवादा जिले के साइबर थाना के पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर एक बड़ी कार्रवाई करते हुए जिला के वारसलीगंज थाना क्षेत्र के मकनपुर गांव स्थित कौवागी सरकार एक बगीचा से सात साइबर ठग को गिरफ्तार किया गया है और साथ ही उनके पास से विभिन्न इलेक्ट्रिक उपकरण भी बरामद किए गए हैं। इस बारे में छापेमारी दल का नेतृत्व करने वाले डीएसपी कल्याण आनंद के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि जब बगीचे के पास पुलिस की टीम पहुंची तो कई अपराधी हमें देखकर भाग गए। इसके साथ ही इस दौरान 11 मोबाइल, एक सिम, 11 page data, Aadhaar card, PAN card, loan approval letter से संबंधित कागजात बरामद किए गए हैं। वहीं जिन सात अपराधियों की गिरफ्तारी की गई है उसकी पहचान गोपाल कुमार, मनीष सिंह, मोहित कुमार, प्रिंस कुमार, रजनीश कुमार, राकेश कुमार और शिशुपाल कुमार के रूप में की गई है।
Bihar में पांच जिला आपूर्ति पदाधिकारी का हुआ तबादला। Bihar सरकार के खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग के पांच जिला आपूर्ति पदाधिकारी का तबादला कर दिया गया है। इसके साथ ही सभी पदाधिकारियों को अविलंब स्थानांतरित जिला में अपना योगदान देने का भी निर्देश दिया गया है। बता दें कि जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार अररिया के पणन पदाधिकारी प्रमोद कुमार सिंह को सहरसा का प्रभारी जिला आपूर्ति पदाधिकारी बनाया गया है। तो वहीं इसके अलावा जमुई के सहायक जिला आपूर्ति पदाधिकारी मनोज कुमार को मधुबनी का प्रभारी जिला आपूर्ति पदाधिकारी, वैशाली हाजीपुर के सहायक जिला आपूर्ति पदाधिकारी प्रवीण कुमार सिन्हा को बक्सर का प्रभारी जिला आपूर्ति पदाधिकारी, पूर्वी चंपारण कल्याणपुर के आपूर्ति निरीक्षक सुनील कुमार सिन्हा को नवादा का प्रभारी जिला आपूर्ति पदाधिकारी और मधुबनी के प्रभारी जिला आपूर्ति पदाधिकारी बाल मुकुंद शर्मा को अरवल का सहायक जिला आपूर्ति पदाधिकारी बनाया गया है। भोजपुरी अभिनेता Brijesh Tripathi का हुआ निधन। भोजपुरी अभिनेता Brijesh Tripathi का दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है। बता दें कि वे पिछले कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Brijesh Tripathi को दो हफ्ते पहले डेंगू भी हो गया था, जिसके बाद उन्हें उनके परिजनों के द्वारा मेरठ अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जहां उनका पिछले एक सप्ताह से इलाज चल रहा था। हालांकि वहां ठीक होने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी मिल गई थी, लेकिन कल रात उन्हें दिल का दौरा पड़ा, जिसके बाद उन्हें आनन फानन में अस्पताल ले जाया गया, लेकिन अस्पताल पहुंचने से पहले ही उन्होंने दम तोड़ दिया और उनका निधन हो गया। ऐसे में अब उनकी मौत से भोजपुरी इंडस्ट्री में गम का माहौल है। मालूम हो कि वो छियालीस वर्षों से अधिक समय से फिल्म उद्योग में थे। दारोगा भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र internet पर वायरल। बीते दिन Bihar दारोगा भर्ती परीक्षा आयोजित की गई, जिसके दो पाली के प्रश्न पत्र देर शाम internet मीडिया पर तेजी से प्रसारित हो रहे थे, जिसके बाद यह मामला पुलिस के संज्ञान में चला गया। इसको लेकर छात्र नेता सौरभ कुमार सिंह के द्वारा कहा गया कि कई जगह से प्रश्न पत्र प्रसारित होने की बातें सामने आ रही है। इस कारण उन्होंने आयोग के अध्यक्ष से आग्रह किया है कि इसकी जांच कराई जाए। वहीं सबके अलावा बीते दिन परीक्षा के दौरान दानापुर में दूसरे के बदले परीक्षा दे रहे दो मुन्ना भाई को दो अलग अलग परीक्षा केंद्र से पकड़ा गया है और साथ ही खगौल रोड स्थित आर्केड बिजनेस कॉलेज और गोला रोड स्थित D Ram DAV public school परीक्षा केंद्र से भी एक एक मुन्ना भाई को पकड़ा गया है। जेडीयू के पूर्व विधायक से हुई लाखों की ठगी। Bihar के सत्ता में काबिज जेडीयू के पूर्व एमएलसी रणविजय कुमार सिंह के साथ 60 लाख रुपए की ठगी हो गई है। ऐसे में इस ठगी को लेकर उनके द्वारा गर्दनीबाग थाना में दिल्ली के रहने वाले तीन युवक हर्ष मदान, रूबी मदान और उत्कर्ष मदान के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई गई है और पुलिस को जानकारी देते हुए बताया गया है कि तीनों लोग फर्नीचर का व्यवसाय करते हैं। इन लोगों ने हमेशा करार किया था कि कॉलेज में ये फर्नीचर सप्लाई करेंगे। इसके एवज में साठ लाख रुपया दिया गया था, लेकिन पैसा देने के बाद भी फर्नीचर नहीं दिया गया। वहीं फिलहाल पुलिस के द्वारा इस मामले की छानबीन की जा रही है। इसके साथ इस मामले को लेकर पुलिस के द्वारा दिल्ली पुलिस से भी संपर्क स्थापित किया गया है।
पीएम पर भड़के Lalu Yadav, Samrat Chaudhary का पलटवार। 19 दिसंबर को देश की राजधानी दिल्ली में आयोजित होने वाली इंडिया गठबंधन की बैठक को लेकर आज यानी कि 18 दिसंबर 2023 को राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव दिल्ली के लिए रवाना हो चुके हैं। वहीं जाने के दौरान उन्होंने पटना एयरपोर्ट पर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने मीडिया के द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब देते हुए कहा कि यह आएंगे तो आए, बैठक में जा रहे हैं, सब लोगों को मिलकर लड़ना है, रोज रोज मोदी की बात करते हो, क्या है नरेंद्र मोदी। वहीं उनके इस बयान पर Bihar बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary के द्वारा पलटवार करते हुए कहा गया कि मजाक कर रहे होंगे लालू जी, कितनी बार Lalu Yadav चुनाव हारे हैं, उनको गिनती याद है। अभी पांच राज्यों के चुनाव में क्या हुआ वह पूरा देश जानता है। Lalu Yadav Bihar में आपराधिक छवि के चेहरे हैं। सुशील मोदी ने बताया इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक क्यों होगी फ्लॉप। कल यानी कि 19 दिसंबर को देश की राजधानी दिल्ली में इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक होने वाली है। ऐसे में इस बैठक को लेकर Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा इस बैठक के फ्लॉप होने का कारण बताया गया है। उन्होंने कहा कि तीन बैठकों की तरह यह बैठक भी फ्लॉप होगी, उसमें चाय पार्टी और फोटो सेशन के अलावा कुछ नहीं होने वाला। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार का अक्सर बीमार रहने और विधानसभा में महिलाओं पर अश्लील टिप्पणी करने के बाद उनके इंडी गठबंधन का नेता चुने जाने की रही सही संभावना समाप्त हो गई है। वहीं घटक दलों के प्रमुख आपके नेता केजरीवाल विपश्यना ध्यान करने 10 दिन की छुट्टी पर चले गए। शरद पवार की पार्टी टूट चुकी है, ममता दीदी का कोई भरोसा नहीं और नीतीश कुमार कब बीमार हो जाए पता नहीं। साथ ही कांग्रेस और उसके नेतृत्व में एकजुट होने का दावा करने वाला विपक्ष तीन हिंदी भाषी राज्यों में करारी हार का शिकस्त है। सुनील गावस्कर ने रोहित शर्मा की कप्तानी को लेकर दिया बयान। भारत के पूर्व बल्लेबाज सुनील गावस्कर का यह मानना है कि रोहित शर्मा की कप्तानी में इस बार भारतीय टीम के पास इतिहास बदलने का सुनहरा अवसर है। दरअसल उन्होंने स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए कहा कि बिल्कुल आप साउथ अफ्रीका की टीम को देखिए, वह अपने दो प्रमुख तेज गेंदबाजों के बिना खेलेंगे, न ही एनरिक नॉर्टज हैं और न ही रबाडा। इसका मतलब यह है कि इंडियन बैटिंग लाइनअप अगर थोड़ा संभल कर और दिमाग से खेले तो वह चार सौ से ज्यादा या उससे ज्यादा का स्कोर बिना किसी परेशानी के आसानी से खड़ा कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हाँ, शुरुआत में बल्लेबाजी करना थोड़ा मुश्किल होता है जब गेंद में चमक और बाउंस होता है, लेकिन टेस्ट क्रिकेट इसी को कहते हैं। इसी वजह से आपके पास पांच दिन होते हैं। भारत को अच्छी बल्लेबाजी करनी होगी। अगर वह तीन सौ से पाँच सौ के बीच में स्कोर बनाते रहेंगे तो वह अपने गेंदबाजों को साउथ अफ्रीका को दोनों ही पारियों में समेटने का मौका देंगे। भारत के पास साउथ अफ्रीका की धरती पर टेस्ट सीरीज जीतने का यह सबसे बढ़िया मौका होगा। उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि भारत के पास इस बार सबसे अच्छा चांस है। दो हज़ार अठारह में मुझे लगा था कि टीम इंडिया को जीतना चाहिए था। दो साल पहले टीम के पास बेस्ट लाइनअप था, लेकिन दो हज़ार अठारह में टीम सीरीज जीतने का मौका गंवा बैठी थी। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक कब होने वाली है? ऑप्शन ए 19 दिसंबर, ऑप्शन बी 20 दिसंबर, ऑप्शन सी 30 दिसंबर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 19 दिसंबर। अगला सवाल, सर्वजन दवा सेवा कार्यक्रम की शुरुआत कब से हो रही? ऑप्शन ए 2 फरवरी 2024, ऑप्शन बी 8 फरवरी 2024, ऑप्शन सी 10 फरवरी 2024, ऑप्शन डी 15 फरवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 10 फरवरी 2024। अगला सवाल, कक्षा 9 से 12 तक में कुल कितने छात्र छात्राओं का नामांकन रद्द हुआ है? ऑप्शन ए तेईस लाख उनहत्तर हजार नौ सौ अस्सी, ऑप्शन बी चार लाख साठ हजार आठ सौ बीस, ऑप्शन सी उन्नीस लाख नौ हजार एक सौ साठ, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चार लाख साठ हजार आठ सौ बीस। अगला सवाल, Bihar में कितने जिला आपूर्ति पदाधिकारी का तबादला हुआ? ऑप्शन ए नौ, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी तीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पाँच। अगला सवाल, Vigyan Manthan में राज्य के कितने बाल वैज्ञानिकों का राष्ट्रीय स्तर के लिए चयन किया गया है? ऑप्शन ए उन्नीस, ऑप्शन बी बारह, ऑप्शन सी तीस, ऑप्शन डी चालीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बारह। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद जावेद, रंजीत मिश्रा, पंकज कुमार, कुश कुमार यादव, गोनर शर्मा, मोहम्मद सकीर हुसैन, बद्री कुमार, सदुल्लाह पलवी, अनिल सिंह, कन्हैया कुमार, रविशंकर, अमित कुमार, बादल कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक होने से बचाने के लिए सरकार को क्या-क्या कदम उठाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।